जय माता दी। all in deliciouskitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे sabudana kheer, लेकिन हम इसको एकदम से टेस्टी और हेल्दी ट्विस्ट देने वाले हैं, क्योंकि हम इसको बनाने वाले हैं आज गुड़ के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा कप साबूदाना। इसको मैंने दो तीन घंटे के लिए पहले ही भिगो दिया था और ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। इससे खीर बनने में आसानी होती है। तो यहाँ पर मैंने ये आधा कप लिया था साबूदाना और इसको आधे कप पानी के अंदर ही भिगोया था। बराबर मात्रा में पानी लेके अगर साबूदाना भिगोते हैं तो एक तो पूरा साबूदाना पानी को सोख लेता है और अच्छी तरह फूलता भी है। तो हम यहाँ पर एक पैन ले रहे हैं, कढ़ाई पैन कुछ भी ले लीजिए। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा लीटर दूध। पाँच सौ एम एल हमने यहाँ दूध लिया है, फुल क्रीम दूध है। आप चाहें तो कोई सा भी ब्रांड का दूध ले सकते हैं। तो इसको हमें गर्म करना है, इसको बॉयल आने तक गर्म करना है। लेकिन उससे पहले इसमें हम मिलाएंगे एक कप पानी। पानी मैं यहाँ इसलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि साबूदाना इसमें जाता है ना दूध के अंदर, तो ये गाढ़ा होना स्टार्ट कर देता है, तो हमारी खीर ज़्यादा गाढ़ी ना हो। तो इसको हमें बॉयल करना है चलाते हुए थोड़ा सा कि ये कढ़ाई या पैन के तले में न लगे। तो इसको थोड़ा सा बॉयल आने देते हैं। दूध हमारा गर्म हो चुका है, अच्छा सा गर्म हो गया है। अब हम इसमें साबूदाना ऐड करेंगे। और इस साबूदाने को भिगोने से क्या होता है ना, एक तो ये पहले से ही फूला हुआ होता है तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है खीर बनाने में। और जो दाना होता है ना साबूदाने के, एकदम से ट्रांसपेरेंट हो जाता है, खिला खिला एकदम से बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। तो ये मैंने इसका रेसिपी मैंने चीनी वाली साबूदाने की जो खीर होती है उसकी रेसिपी भी मैंने डाली है, तो आप इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं। बट हम यहाँ आज गुड़ की हेल्दी खीर बना रहे हैं। बहुत से लोग अवॉइड करते हैं शुगर खाना, तो मैंने सोचा चलो आज हम क्यों ना गुड़ की खीर बनाना, हेल्दी भी होती है और टेस्टी भी लगती है। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छी तरह से बॉयल होने देना है और इसको गाढ़ा होने तक हमें पकाना है। इसमें पकने में कम से कम दस मिनट लगे हैं और हमने लो मीडियम फ्लेम पर इसको कुक किया है। तो देखिए काफ़ी थिकनेस हो गया, सारे जो साबूदाने हैं वो सॉफ्ट भी हो गए हैं और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है इसको बनने में। तो यहाँ पर हम फ्लेम को लो कर देते हैं। अब हम यहाँ डालेंगे आधा छोटी चम्मच इलायची का पाउडर। गुड़ के साथ इलायची का पाउडर बहुत अच्छा टेस्ट देता है, तो अगर आपको इलायची पसंद है तो ज़रूर डालें। इसको हमें इसी तरह से घोल लेना है, दो मिनट के लिए और कुक कर लेना है।
गुड़ हम इसमें डालेंगे बाद में, क्योंकि गुड़ पहले नहीं डाला जाता है तो इसको हमें फ्लेम से उतार लेना है। दो मिनट के लिए ठंडा होने देना है। यहाँ पर हमने लिया है आधा कप गुड़। जितना हमने साबूदाना लिया था, उतना ही हमने यहाँ पर गुड़ लिया है। ये मात्रा परफेक्ट है मीठा होने के लिए, लेकिन आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं खाना तो थोड़ा और ऐड कर सकते हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो खीर हल्की सी ठंडी हो गई है एक दो मिनट के लिए, इसमें हम गुड़ को ऐड कर देते हैं। गुड़ को हम गैस के ऊपर जब खीर पक रही थी इसलिए नहीं डाला था, क्योंकि उससे खीर दूध को फटने का चांसेस रहते हैं। तो ये अगर प्रोसेस आप गैस की फ्लेम से नीचे उतारने के बाद ही करें तो खीर भी अच्छी होगी और अच्छी तरह से मिक्स कर लें इसको। तो लीजिए, खीर हमारी बनके तैयार है। आप इसको व्रत में खाएं, नवरात्रि चल रही हैं तो व्रत तो रहते ही नौ दिन, कुछ ना कुछ बना के खाने का मन करता है। तो ये हेल्दी टेस्टी खीर की रेसिपी आपको परफेक्ट है आपके लिए। तो आपको अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। थोड़े से ये पिस्ता के साथ गार्निश कर लिए हमने, तो आप इसको एंजॉय करें, ठंडा करके भी खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मैंने व्रत से रिलेटेड बहुत सारी रेसिपीज़ की लिंक एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप उसको वॉच करें। Thank you.